इंडिया और श्रीलंका के बीच चल रही तीन मुकाबलों की टी ट्वेंटी श्रृंखला में इस समय रोमांच और बढ़ चुका है, क्योंकि श्रीलंका ने भारत को दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में 16 रनों से मात दे दी है, जिसके बाद कप्तान हार्दिक Pandya के लिए बड़े सवाल आ खड़े हुए हैं कि तीसरे T20 मुकाबले में राजकोट में खेलने के लिए क्या हो सकती है भारत की प्लेइंग इलेवन, किन बदलावों के साथ इंडियन टीम हमें उतरते हुए नजर आ सकती है श्रृंखला पर कब्जा जमाने के लिए, क्योंकि कप्तान हार्दिक Pandya के लिए दूसरे T20 मुकाबले की हार सिर्फ एक हार नहीं है, बल्कि कप्तान हार्दिक Pandya के T20 अंतर्राष्ट्रीय कप्तानी के करियर में पहली हार है वो। तो हार्दिक Pandya उसका भी बदला लेना चाहते होंगे। इस वीडियो में हम बातचीत करेंगे क्या हो सकते हैं 7 जनवरी को होने वाले तीसरे T20 मुकाबले में भारतीय टीम की प्लेइंग 11 में बदलाव। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। पहला T20 मुकाबला जहां मुंबई में खेला गया, उसे आखिरी गेंद पर जाकर इंडिया ने अपने नाम पर किया। दूसरे T20 मुकाबले में श्रीलंका की आतिशी बल्लेबाजी, बेहतरीन गेंदबाजी के दमखम पर 16 रनों से श्रीलंका ने जीत अर्जित की है, जबकि अब इस श्रृंखला का आखिरी पड़ाव रहने वाला है राजकोट के मैदान पे खेला जाने वाला तीसरा T20 मुकाबला। अगर दूसरे मुकाबले में देखा जाए भारतीय टीम के लिए क्या बड़े-बड़े नेगेटिव पॉइंट रहे थे, इसके अंदर सबसे टॉप पर रहा था टॉप ऑर्डर का एक बार फिर से फ्लॉप होना। ईशान किशन शुभमन गिल की जोड़ी अच्छा ना कर पाई, जिसके अंदर सबसे बड़ी कमी रहेंगे शुभमन गिल। शुभमन गिल ने अभी तक अपने T20 अंतर्राष्ट्रीय करियर में दो मुकाबले खेले हैं, पहले में सात रन बनाए, दूसरे में पांच रन बनाए और लगातार दो मुकाबलों में फ्लॉप होने के बाद शायद ही शुभमन गिल हमें तीसरे मुकाबले में खेलते हुए देखने को मिले, क्योंकि शुभमन गिल का बैकअप अभी मौजूद है ऋतुराज गायकवाड़ के रूप में। अभी तक गायकवाड़ ने नौ T20 अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में 135 से ज्यादा रन बनाए हैं, जिसके अंदर उन्होंने आठ बार बल्लेबाजी की और एक बार अर्धशतक भी लगाया है। इसके चलते शुभमन गिल की जगह शायद खतरे में हो सकती है, जबकि उसके बाद एक और गेंदबाजी का ऑप्शन ऐड करने के लिए और बल्लेबाजी को और थोड़ा दमखम देने के लिए मौका बन सकता है वॉशिंगटन सुंदर का, क्योंकि दीपक हुड्डा का बल्ला दूसरे T20 मुकाबले में कहीं ना कहीं शांत रहा था, जिसके चलते शायद दीपक हुड्डा को बाहर बैठना पड़े और भारत के स्टार युवा ऑलराउंडर वॉशिंगटन सुंदर को दिया जा सकता है एक मौका। इसके बाद तीसरा बदलाव, जिसकी उम्मीद ज्यादा तो नहीं है, क्योंकि इस खिलाड़ी ने दूसरे T20 मुकाबले में पांच नो बॉल डालने वाली बड़ी गलती कर दी थी। यहां पर आप समझ चुके होंगे बात हो रही है Arshdeep सिंह की। पहला T20 मुकाबला आपने मौका दिया हर्षल पटेल को, उन्होंने चार ओवर में इक्यालीस रन देकर दो विकेटें अपने नाम पर की, जबकि दूसरे टी मुकाबले में Arshdeep को खिलाया गया। उन्होंने दो ओवर में सैंतीस रन दे दिए, पाँच नो बॉल डाली और कोई भी विकेट नहीं मिला Arshdeep सिंह को, जिसके चलते शायद ये उम्मीदें जताई जा रही हैं कि तीसरे T20 मुकाबले में जाते हुए Arshdeep को एक बार फिर से आराम दे दिया जाए, हर्षल पटेल को वापस टीम में लाया जा सकता है, देने के लिए टीम को थोड़ी और ज्यादा स्ट्रेंथ। नजरें रहेंगी अब क्या हो सकते हैं ये बदलाव और क्या कप्तान हार्दिक Pandya सीरीज जीतने के मंसूबों से जब उतरेंगे, क्योंकि भारतीय टीम जिसने दूसरे मुकाबले में गेंदबाजी में काफी मार खाई, बल्लेबाजी में आपके टॉप छह में से पाँच बल्लेबाज फ्लॉप हुए, क्या भारतीय टीम अपनी गलतियों से सुधार करेगी, श्रृंखला जीत पाएगी? वरना दूसरी तरफ से श्रीलंका क्या इंडिया के अंदर अपनी पहली T20 सीरीज जीतने में सफल हो पाएगी? क्या उम्मीद है आपकी तीसरे T20 मुकाबले से? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।